हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में जो है हम लोग एक इफेक्ट क्रिएट करेंगे, Hologram Effect Premiere Pro में। सो, उसको कैसे क्रिएट करते हैं उसमें मैं उसी पे आज के वीडियो में बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो है हम अपनी क्लिप को जो है इंपोर्ट कर लेते हैं। देखिए मैंने क्लिप यहाँ पे ले रखी है, तो इसको इंपोर्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेते हैं अपनी टाइमलाइन के ऊपर में। तो देखिए क्लिप आपके यहाँ पे आ गई है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसका बैकग्राउंड रिमूव करेंगे। तो रिमूव बैकग्राउंड करने के लिए हम क्या करेंगे, हम लोग जो है यूज करेंगे अल्ट्रा की का, जो कि कीइंग में आपको दिखेगी इफेक्ट जो है। ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेते हैं। तो चलते हैं इफेक्ट कंट्रोल्स में और यहाँ पे अल्ट्रा की में जाके जो है हम लोग अल्ट्रा की से इसको कर देंगे रिमूव। सो रिमूव करने के बाद में क्या करना है हमको, चलेंगे मैटे जनरेशन में और थोड़ा सा यहाँ पे कुछ चीज़ों को एडजस्ट करेंगे। लाइक इसकी ट्रांसपेरेंसी जो है थोड़ी सी कम कर देंगे हम लोग, कुछ 15% तक, 14 कर देता हूँ मैं। उसके बाद में इसकी हाईलाइट को थोड़ा सा कम कर देंगे बिल्कुल ही। शेडो थोड़ा सा इसमें, शेडो को भी कम करेंगे इसमें कुछ। आप अपनी क्लिप के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिएगा, मैं जस्ट अपनी क्लिप के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर रहा हूँ, कुछ रैंडम जो है उसको मैं रख दे रहा हूँ, ठीक है। सो पेडिस्टल को थोड़ा सा बढ़ा देंगे यहाँ पे, ओके। सो यहाँ पे एडजस्टमेंट करने के बाद में चलेंगे मैटे क्लीनअप पे। सो मैटे क्लीनअप पे जाने के बाद में भी थोड़ा सा चीज़ों को एडजस्ट करेंगे, लाइक चौके जो थोड़ा सा इसका बढ़ा देते हैं यहाँ पे 8 तक, और जो है अपना सॉफ्टन को भी थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज करेंगे ताकि हमारा इफेक्ट जो है सॉफ्ट रहे, ओके। सो इसके बाद में इसमें इतना ही करना है इस इफेक्ट में। उसके बाद में हम यहाँ पे ढूंढेंगे एक और इफेक्ट को, उसका नाम है कलर बैलेंस। सो देखिए कलर बैलेंस आपको यहाँ पे दिख गया कलर करेक्शन में, इसको यहाँ पे ले आते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके। तो सबसे पहले जो है रेड को यहाँ पे हम लोग जो है कर देंगे अपना जीरो बिल्कुल, और उसके बाद में चलेंगे अपना ग्रीन के ऊपर में। सो ग्रीन को भी यहाँ पे जो है आ, थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ओके 45 तक। और आपको अगर ब्लू या रेड भी आपको डिक्रीज इंक्रीज करना है अपनी क्लिप में तो आप उसको भी कर सकते हैं। लाइक मैं थोड़ा सा इसको भी बढ़ा देता हूँ। सो अब क्या करेंगे फाइनली यहाँ पे हम ढूंढेंगे एक इफेक्ट को। तो उस इफेक्ट को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं। यह है वेनिटाइन ब्लाइंड्स, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपनी क्लिप के ऊपर में और यहाँ पे चल के कुछ चीज़ों को इसमें भी एडजस्ट करेंगे। तो इसका जो है टीसी जो है ट्रांजिशन कंप्लीशन, इसको जो है थोड़ा सा बढ़ा देते हैं हम लोग, ओके 30% कर देता हूँ मैं इसका। डायरेक्शंस देखिए यहाँ पे आपको अभी आ, जो दिख रहा है उसको हम लोग चेंज करेंगे। तो डायरेक्शन जो है मैं यहाँ पे मैनुअली डाल देता हूँ नाइन्टी परसेंट तक, ताकि हमको ये जो है वर्टिकल लाइंस दिखे। पहले ये हॉरिजॉन्टल थी, अब मैंने इसको वर्टिकल्स कर दिया। विड्थ आपको जो है बढ़ाना है, कम करना है, आप कर लीजिएगा अपनी क्लिप के अकॉर्डिंग आपको किस टाइप का इफेक्ट चाहिए। देखिए देखिए मैंने यहाँ पे टेन रखा हुआ है ताकि ओके इसे ट्वेल्व कर लेते हैं। सो देखिए मैंने इसको यहाँ पे ट्वेल्व कर दिया है। फेदर थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ा देते हैं। ओके फेदर बढ़ा के थोड़ा सा इसको और लाइंस को वो करते हैं फिफ्टीन तक। सो देखिए मैंने इसको फिफ्टीन कर दिया है। सो अब, अब आप देखेंगे तो आपका जो है ये Hologram Effect जो है रेडी हो गया है यूज करने के लिए। सो ये आपको कुछ इस तरीके से नजर आने वाला है। ठीक है, कुछ थोड़ा सा माइनर चेंजेस आप अपने क्लिप के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, कम या ज़्यादा करना है तो। आपको अगर उसमें कुछ थ्री डी भी वेरिएशंस डालने हैं तो यहाँ पे आप एक बेसिक थ्री डी इफेक्ट भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको भी आपको दिखा देता हूँ। जैसे ये यहाँ पे मैं इसको टेन परसेंट करता हूँ तो देखिए कुछ इस तरीके से ये काम करेगा। तो बेसिकली आप बेसिक थ्री डी का यूज भी कर सकते हैं। देखिए टिल्ट भी कर सकते हैं, आपको जैसे यूज करना आप उसको यूज कर सकते हैं। ये देखिए, सो इस मेथड से आप जो है होलोग्राम का इफेक्ट जनरेट कर सकते हैं premiere pro में।